उसे जीवन का सीधा रास्ता नहीं मिल पाता जो लोग वेवीचार करते हैं। लिखा इसके परिणाम धूर गामी और गंभीर होते हैं। नितिवचन छे मैं 23 पर पढ़ूँगा आप उसे 26 से देखेंगे। आग्या तो दीपक और शिक्षा जोती और सिखाने वाले की डांट जीवन का मार्ग है। ताकि तुझको बुरी इस्त्री से बचाए और प्राई इस्त्री की चिकनी चुपडी बातों से बचाए। उसकी सुंदर्ता देखकर अपने मन में अभिलाशा ना कर। वे तुझे अपने कटाक्ष में फसाने ना पाए क्योंकि वैश्या गमन के कारण मनुश्य तुकडों का भिखारी हो जाता है। वेभी चार ने अनमोल जीवन का अहेर कर लेती है। मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनके जिन्दकी में परमिश्र की योजना थी। क्यों उन्होंने सेवा करनी थी। यहां पर बड़े-बड़े काम करने थे। लेकिन वेभी चार के कारण मैंने उनको निकाला यहां से और वो घरो में बैठे वी हनलाइन देख रहे होंगे। तो कि बाइबल क्या कहती हία ? वेभी चारनी अनमोल जीवन का शिकार कर लती है। अहेर का मतलब होता है शिकार कर ना कि जो वेभी चारनी ए कि एक spirit है Bible कहती है एक दुष्ट आत्मा है जो हर वक्त परमिश्व के दासों के पीछे और विश्वासियों के पीछे लगी रहती आप नहीं जानते मैं पूरी दुनिया घूमा हूँ मुझे मालूम है कौन रियल प्रॉफिट है कौन रियल प्रॉफिट है कौन रियल प्रॉफिट है मुझे मालूम है मैं जानता हूँ लोग कितने धोके बाज है कितने विभीचारी है कितने चोर है मैं सब जानता हूँ और मुझे मालूम है एंड क्या होगा उनका तो कि Bible कहती है वे भी चारणी अनमोल जीवन का शिकार कर लेती लिखा क्या हो सकता है कोई अपने छाती पर आग रख ले और उसके कपड़े न जले क्या हो सकता है कोई अंगारों पर चले और उसके पाऊ न जुल से जो पराई इस्त्री के पास जाता है वो ऐसा ही है वरन जो कोई उसको छुएगा वो दंड से ना बचेगा 32-33 सायथ को मैं पढ़ूँगा जो परपरिस्त्री गमन करता है वो निरनिर्बुद्धी है वो अपने प्राणों को नश्ट करना चाहता है वही ऐसा करता है उसको घायल और अपमानित होना पड़ेगा और उसकी नाम धराई कभी न मिटेगी परमिशन ने का जो वे वीचार करेंगे उसका असर क्या होगा वो आपके मुँ को पकड़ने नहीं आएगा तू मत कर लेकिन उसने कहा तुम्हे घायल होना पड़ेगा अपमानित होना पड़ेगा और तुम्हारी बेजती जब तक तुम इस दुनिया में रहोगे कभी नहीं मिटेगी imagine कर सकते हैं करता जब तक तुम इस दुनिया में रहोगे last time तक वो बेजती तुमें follow करेगी कभी तुम्हारे बच्चे से देगी कभी तुम्हारे ताया से देगी कभी तुम्हारे बिजनस से देगी हमेशा तुम्हारी इंसल्ट होती रहेगी जब तक तुम धरती पे रहोगे और जैसे ही आप आज इस पाप की खिशमा मांगेंगे और दुनिया में दोबारा इसको ना करने का वाइदा करेंगे इज़त आज से आपको फॉलो करेंगे आप चाहे क्रिश्चन हों चाहे नौन क्रिश्चन हों चाहे नए हों चाहे पुराने हों परमिश्वर सेकिंड चांस देने वाला परमिश्वर मजाग करते लोग अपनी जिंदगी के साथ एक बार गिर गए माफी मांग ली फिर गिर गए क्या ड्रामा चल रहा है यह तुम्हारी जिंदगी जिंदगी नहीं है तुम जोकर हो, स्पिरिचुल जोकर हो तुम और तुमने सरकस जला रखी नेयनियम में पालुस कहता कहता तुम घमन करते हो कि है ऐसा व्यक्ति हमारे बीच में इसकी पांच गर्फेंड्स है वाह कहता ऐसा व्यक्ति निकाल दिया जाए शरीर के विनाश के लिए शेटान को सौप दिया जाए एक लड़के आए कौायर में मेरे से गलती हो गई माफ कर दो मैं प्रभू के सेवा चाती हूँ ठीक है जो हो गए ठीक है आजाओ ठीक है दो चार महीने में फिर उसी पाप में बोला आप नहीं रखूंगा कौायर में क्योंकि आप जे जान बूच के गलती और आउट करना पड़ा क्योंकि ये एक ऐसा पाप है जो आपकी फायर को खतम कर देगा लाइफ का सम्थर पथ आपको लेने नहीं देगा अनमोल जीवन का शिकार कर लेगा और लिखा घाइल होना पड़ेगा अपमानित होना पड़ेगा और नाम धराई कभी नहीं मिटेगा दाउद इस दुनिया में जब तक रहा उस पाप के बाद उस पाप ने उसका पीछा किया उसको माफी मिल गई परमेशन ने उसको साथ दे दिया अपना पर वाइबल कहती उसके लाइफ के एंड टाइम तक उसके बेटे उसके कई बेटे उसके खिलाफ रहे सुलेमान के भी खिलाफ रहे कितने मेरी बात को समझ रहे और जब इस तरह की पवितरताई हमारी जिंदगी में फॉलो करती और अगर हम अन्मेरिड हैं हम मेरिज का वेट करेंगे अगर मेरिड हैं तो मेरिज में इमानदार रहेंगे अपने पार्टनर से तो समझ लो आपके फिर गुड डेज, बेस्ट डेज शुरू हो चुके क्योंकि बाइबल गहती है इसके परिनाम दूर वले इसके परिनाम कौन से है दूर गामी और गंभीर मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन 40 साल से क्रिष्चन है लेकिन अगर आप उनके घरों में चले जाएं और उनके पडोसियों के पास चले जाएं आविश्वासी और विश्वासियों में कोई फर्क नहीं नजर आएगा कारण है पवितरताई में ना रहना क्योंकि यहीं पवितरताई है जो एट्रेक्ट करती है परमेश्व के फेवर को जो खीचती है परमेश्व के मसे को जो खीचती है परमेश्व के अनिमेजिनेबल जो आप इमेजिन नहीं कर सकते ऐसा फेवर ऐसी ब्लेसिंग आपके परिवार पे फाइनेंस पे आती क्योंकि आपको लगता है कि मेरी हीलिंग के लिए कोई खास एक मेडिसिन आ जाएगी या खास किस दिन प्रेयर हो जाएगी लेकिन परमेशन आपको वचन के जरीए भी हील करते हैं मैंने लोगों को पाप छोड़कर बढ़ते हुए देख है चंगा होते हुए देख है अजाद होते हुए देख है क्योंकि पाप छोड़ने से ही कई बंधन ऐसे हैं जो आपकी जिंदगी से आसानी से निकल जाते हैं वैश्या गमन के कारण लिखा मनुश्य टुकडों का भिखारी बन जाता है बाइबल कहते हैं परिस्त्री गमन करने वाले जादू करने वाले तोना करने वाले वेभी चार करने वाले परमेश्रों के राज्य के वारिस नहीं होंगे अगर जिन्दगी में लंबा जाना है तो आपको इस तरह की पवित्रताई अपनी जिन्दगी में फालो करने पड़ेगे अपनी पडोसी को बोलो बोलो पवित्र बन परमेश्र के वचन का आनादर मत कर क्योंकि तू परमेश्र का उत्रा अधिकारी नहीं बन सकता अगर तू अपना जीवन वैश्याओं के हाथ में और वैभीचारियों के हाथ में दे दे हालिलूया उसने का वैभीचार नहीं अनमोल जीवन का शिकार कर लेती आप चाहते हैं आपको अनमोल जीवन शिकार हो क्योंकि लोगों को ये मालूम नहीं होता उनकी जिन्दगी में परमेशों की कितनी बड़ी योज नहीं परमेशों ने किस काम के लिए उनको अपने पास बुलाया अगर उसने आपको अपने पास बुलाया उसने आपको कोई टेस्टमनी देनी गवाही देनी, आपको उंचा करने आपके रिष्चेदारों को आपके जरीए बचाना है वो तब ही बचा पाएगा अगर वो आपकी लाइफ में प्रूफ करेगा कि वो जिवित परमेश्वर है पर ऐसा कैसे होगा आपको मदद करनी पड़ेगी परमेश्वर की आपका चरितर आपके लिए सबसे बड़ी प्रोफेसी आप मुझे अपना चरितर बताओ मैं आपको आपका फ्यूचर बता सकता हूँ याकूब जब अपने बेटों को आशिरवात दिनने लगा तो सब बेटों को बुलाया और उनके चरितर के हिसाब से उनको prophetic words दिये जो कुछ नोने past में किया उसका असर हुआ चाहे अच्छा किया तो अच्छा बुरा किया तो बुरा परमेश्वर माफ करने वाला परमेश्वर है इसका मतलब यह ने कि आप बार-बार गुना करें वो माफ करने वाला परमेश्वर है इसकी गंभीरता को समझते हुए इसकी value को समझते हुए आगे से हम पाप ना करे वाइबल कहती imagine करो एक 18 साल का लड़का एक 17 साल की लड़की boyfriend, girlfriend है आपस में और यही वो time था जब permission ने guide करना था कि बेटा तू इधर जा तू engineer नहीं बनेगा तू CA में जाएगा तू accountant बनेगा क्योंकि तेरी planning प्रभू की मेरी planning तेरी जिंदगी में ये है पर वो किसी से परभावित है वो उसे लगता है कि मैं engineer बन जाऊंगा और मैं सीधा Google में जाऊंगा job करने के लिए लेकिन इसके लिए कि इसके कानों को मोटा कर दूँगा तो ये परमेशो की बात को सुन नहीं पाएगा और इसलिए Bible कहती वे भी चारणी अनमोल जीवन का अहेर कर लेती अब वो बंदा क्या कर रहा है इंजिनरिंग कर रहा है मार्क्स भी अच्छे आ रहे हैं लेकिन फिर भी life में blessing नहीं क्यों क्योंकि वो बना नहीं है उस काम के लिए वो बना है किसी और काम के लिए और बताएगा कौन बताएगा परमेशो का आत्मा वो बताएगा कब जब हम सिद्धता में चलेंगे और परमेशो के वच्छन को तोडेंगे नहीं ले हैं पानी पी ले हैं क्या ड्रामा लगाया हुआ है अब तेरे बनने का टाइम हो और शेतान तुझे बिगाड रहे और जब तब बन गए और जब मैरिस का टाइम होगा परमेशुर उस हिसाब से तुम्हें आपका पार्टनर देगा जो उस वीजन को आगे लेके जाएगा बलकि पीछे खिजने वाला नहीं होगा हर एक चीज टाइम पर अच्छी लगते जिस दिन आपने घर की नीव डाली थी उसी दिन फ्रिज ले आओ घर के बाहर खड़ा कर दो और और बहस करो फ्रिज नहीं चाहिए क्या पाजी चाहिदा नहीं फ्रिज ठंडा पाणी नहीं पीना ही उसी दिन घर के पार अशी सी लगादो वोलो ला चाहिदा नहीं एसी क्रंणी कर्मी है पहले घर तो बना हो एसी लगाने का टाइम आगा भो भी लगेगा न जब फ्रिज लगाने का टाइम है लग जाएगा घर बना नहीं लेकिन एसी फ्रिज खरीद लिया और हैं गइंड हैं आफ्कोम का है और कितना चाहिए ओर कौंशा चाहिए वह रायट टाइम पर आपको देगा मैं बड़ा कलो मां प्रभू कुछ सोटता क्यों है जो मिद्लेजुद देखा अधर मीरा काम कर्रहे है इस Aha जब आपको देखे timeframe मेचलते वो जान लेगा मुझे वो जान लेगा मुझे कौन सी बात कप देनी है सब बाट टाइम पर आएंगे इश्व मसी के नाम में अगर आम मेरे हो चैचर्च